इस बार बीजेपी नेता स्मृती इरानी का ये बयान कई लोगों के जहन में कई सवालों का जवाब है कि स्मृती का चुका राहूल गांधी की तरफ भी है थोड़ा इस बार खरारी हार का सामना करना पड़ा था उन्होंने लोग सभच नाव में इस बार इसके बार जो हुआ वो लोग ज़रूर जानना चाहेंगे हमारी इस रिपोर्ट में आपको बताना चाहेंगे कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी की लगतार हमेशा आलोच ना करने वाली उन्हें नीचा दिखाने वाली उन्हें कटगड़े पर खड़ी करने वाली स्मृती रानी जो टीवी एक्टरस से केंद्रिय मंत्री तक का सफ़र तै कर चुकी है उन्होंने हमेशा ही राहूल गांधी को जो आलचनों में रखा वजबार राहूल गांधी की तारीफ करते नज़र आई है यकीन तो किसी को नहीं होगा लेकिन सच है स्मृती रानी ने हाली में एक पोड़कास्ट में राहूल गांधी की पॉलिटिक्स में बदलाव की बात कही है और इसके उदाहरन भी दिये उन्होंने कहा कि राहूल गांधी की पॉलिटिक्स में काफी बदलाव आया है सोशल मीडिया पर चर्चा का विशय बन गया स्मृती इरानी का ये बयाद स्मृती ने पॉडकास्ट के दौरान कॉंग्रिस नेता को लेकर जो कहा वो अब जरूर जाना चाहेंगे स्मृती इरानी ने ये कहा राहुल गांधी की पॉलिटिक्स में बदलाव आया है उन्हें लगता है कि वो सफल हो रहे हैं वो कास्ट को लेकर बात करते हैं तो इतने साल की राजनीती में पहली बार वो इंस्ट्रूमेंट बोल रहे हैं अगर संसद में टी-शिट पहनते तो वो जानते हैं वाई टी-शिट में वो युवा पिड़ी को क्या संदेश देना चाहते हैं इस गलब फैमी में किसी को नहीं रहना चाहिए कि वो कोई भी कदम चाहें किसी को बुरा लगे या अच्छा उनका कदम भले बचकाना हो लेकिन वो अलग लेवल की राजनिती कर रहे हैं ऐसा कहना है स्मृति रानी का नेक्ष्णाइन लाइफ टुर्तिक रिपूर्ट